तो फाइनली Xiaomi की तरफ से HyperOS Launcher का एक नया अपडेट आया है, जो कि आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। साथ ही साथ जो है कुछ नए आइकन पैक्स और कुछ नए विजेट्स जो है आज मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने वाला हूं। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देगा, साथ ही साथ चैनल के सपोर्ट एंड मोटिवेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो जो फोन आज हम इस टाइम पे यूज कर रहे हैं वो है Redmi Note 13 Pro, जिसके अंदर हम इस टाइम पे HyperOS का Android 14 वर्जन यहाँ पे यूज कर रहे हैं। और यहाँ पे जो है लॉन्चर का एक नया अपडेट आया है। तो जो नया अपडेट जो निकल के आया है वो है 4.39.2148003। ये एक नया अपडेट है और इस टाइम पे सभी HyperOS के फोन के ऊपर ये परफेक्ट तरीके से काम करेगा। काफी सारे बग्स को इसके अंदर यहाँ पे फिक्स किया गया है। एनिमेशन जो है पहले से काफी ज्यादा स्मूथ हुए हैं। जो छोटे मोटे बग्स आपको देखने को मिल रहे थे वो बग्स जो है अब इस नए बिल्ड के अंदर यहाँ पे फिक्स कर दिए गए हैं। तो देख पा रहे होंगे आप एनिमेशन जो है काफी स्मूथली जो है हमारे Redmi Note 13 Pro पे यहाँ पे वर्किंग है। मैं आपको इस HyperOS का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपके फोन पे ये वर्किंग है कि नहीं है। और साथ साथ ये भी मेंशन कीजिएगा किस डिवाइस में आपने इसको यूज किया है। ये पोको फोन पे काम नहीं करेगा, ये Xiaomi की Mi series या Redmi series पे ही काम करेगा, जिसके अंदर आपको HyperOS का लॉन्चर यहाँ पे देखने को मिलता है। तो ये वो फाइल है HyperOS Launcher की APK की, जो कि अराउंड जो है 25 MB के आसपास आपको देखने को मिला है। लिंक आपको यहाँ पे मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रहा हूँ, जहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। अब बात करते हैं इन आइकन पैक्स के बारे में। आप देख पा रहे होंगे काफी ही गुड लुकिंग आइकन्स जो है आपको हमारे फोन पे यहाँ पे आपको देखने को मिल रहे हैं। तो ये आइकन जो है आप भी अपने फोन पे अब आप यूज कर सकते हैं। सिंपली आपको एक थीम डाउनलोड करनी है और उसके बाद जो है इसके आइकन्स को आप अपने फोन पे अप्लाई कर पाएंगे। कुछ इस तरीके के आइकन्स जो है आपको यहाँ पे अब देखने को मिलते हैं। तो जो थीम हम यूज कर रहे हैं उसका नाम है HM4 और जो इसके ऑथर हैं उनका जो नेम है वो है समर फोम। इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, जहां से आप HM4 की थीम को डाउनलोड करेंगे और इसके आइकन्स को आप अपने फोन पे आप यहाँ पे यूज कर पाएंगे, जो कि काफी अच्छे तरीके से जो है एक परफेक्ट लुक जो है आपके Xiaomi के फोन को यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं। आपको पोको, Xiaomi की Mi series या Redmi series सब पे ये आइकन पैक यहाँ पे आप यूज कर सकते हैं। तो आप देख ही पा रहे होंगे आपको हमारी होम स्क्रीन के ऊपर यहाँ पे एक काफी अलग सा विजेट देखने को मिल रहा है, जो कि आपको थोड़ा बहुत जो है Android 14 के जो पिक्सल सीरीज के फोन होते हैं उन विजेट से मैच करता है। अगर आप इसके ऊपर टैप करें और एडिट करें तो इसके अंदर आपको काफी सारे जो है क्लॉक के स्टाइल्स यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। जो भी क्लॉक स्टाइल आपको चाहिए उसको आप यहाँ से चुन सकते हैं। इसके फॉन्ट्स वगैरह को चेंज करना चाहें, किस तरीके का इफेक्ट आप देना चाहते हैं, वो सभी के सभी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। इवन जो है यहाँ पे हम एक विजेट यूज कर रहे हैं गूगल असिस्टेंट का, जिसके अंदर भी आपको काफी सारे जो है विजेट्स यहाँ मिल जाते हैं जिनको आप यहाँ से यूज कर सकते हैं। और कुछ इस तरीके का एनिमेशन इफेक्ट भी आपको यहाँ पे इनके गूगल सर्च विजेट पे आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, जिसमें आपको जेमिनी का भी सपोर्ट यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है।
तो इन विजेट्स को यूज करने के लिए सिंपली आपने जो है इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, जो कि है Pixel Material You Light and Dark. उसके बाद जो है आपको विजेट सेक्शन में जो है ये सारे के सारे विजेट्स यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो इन विजेट्स को यूज करने के लिए सिंपली जो है आप अपने फोन के विजेट सेक्शन में जाइए, वहां पे जहां आपको सारे के सारे ऑल विजेट्स वहां पे देखने को मिलते हैं, आप उनको ओपन करेंगे। वहां नीचे आपको एंड्रॉइड विजेट्स देखने को मिलेंगे और सबसे नीचे आप जाएंगे तो आपको ये सारे के सारे जो है विजेट्स यहाँ पे देखने को मिलेंगे, जो भी आपको पसंद है। सपोज कीजिए कि इसको हम सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पे हम इस वाले क्लॉक को यहाँ पे ले लेते हैं और सिलेक्ट एड क्लॉक कर देते हैं। तो आप देख पा रहे होंगे विजेट जो है हमारे यहाँ पे सिलेक्ट हो गया है। आप इसको चेंज करना चाहें तो आप इसके क्लॉक को भी यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। सपोज कीजिए कि आपको ये क्लॉक पसंद नहीं है, आपको ये वाली क्लॉक चाहिए कुछ इस तरह की कलर्स के साथ, तो इसको टैप कर दीजिए। कुछ इस तरीके की विजेट जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो बस आज का ही वीडियो इसी के ऊपर था कि HyperOS Launcher का एक नया अपडेट आया है जो कि काफी स्टेबल है, काफी सारे बग्स को फिक्स किया गया है। लिंक मैं उसका आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा और इस वॉलपेपर का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देगा। चैनल के सपोर्ट एंड मोटिवेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.